वेलकम दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Brightcom Group की तरफ से दो बड़ी अपडेट के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि हमें जो अभी जो सोमवार से सोमवार इनका जो ट्रेडिंग डे है वो पूरे सप्ताह कब से स्टार्ट होगा, वो सारी डिटेल हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो आप Brightcom Group के आज की डिटेल आप यहाँ पर देखिए, वही सिमिलर ही है, वैसे ट्रेडिंग तो क्लोज है। तो यहाँ पर अपडेट की अगर हम बात करें तो सबसे मेन अपडेट Brightcom Group की जो टीम है वो एनएसई और बीएसई की टीम के साथ जाकर मतलब बात कर रही है कि भाई अभी जो मतलब जो सेशन है जो सन मतलब सोमवार से सोमवार ही चलते हैं, तो इनको पूरे वीक कर दिया जाए, पूरे हफ्ता कर दिया जाए, जाने की मंडे से फ्राइडे के दिन तब तक चलते रहे, ताकि जो मतलब जो भी सस्पेंशन है वो क्लोज हो जाए, तो ये रिवोक हो जाए, तो ये एक अच्छी बात रहेगी। ये अभी मतलब बातचीत चल रही है, तो एक अपडेट ये है। दूसरी अपडेट ये है कि इनके क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट है उनके जो डॉक्यूमेंट्स जो पेपर वर्क स्टार्ट हो चुका है, तो काफ़ी जल्दी हमें इनके नेक्स्ट क्वार्टर के जो रिजल्ट है वो भी हमें काफ़ी जल्दी अनाउंस होते हुए देखने को मिल सकते हैं। और तीसरी, इन्होंने अपना जो ऑडिटर है उनको हायर कर दिया है, तो ये इतनी खास नहीं है, लेकिन ये तीन चार मतलब मेन दो अपडेट यही है कि भाई ये एनएससी बीएसई की टीम के साथ जाकर बात कर रही है, इनका जो कंक्लूजन है वो रिवोक करने की कोशिश कर रही है। सेकंड रही बात इनके क्वार्टरली जो पेपर वर्क स्टार्ट हो चुका है, तो हमें क्वार्टरली नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट भी हमें काफ़ी जल्दी अनाउंस होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो ये दो चार चीज़ें हमें देखने को मिल रही है, उसके कारण हमें मंडे के दिन इनके शेयर पर असर देखने मिलेगा और मंडे के दिन भी ज़्यादातर चांस चाहिए कि हमें इसमें अपर सर्किट देखने को मिल जाए। और हो सकता है अगर जल्दी ही ये अनाउंसमेंट भी हमें देखने को मिल जाए कि भाई ये मतलब मंडे से मतलब फ्राइडे तक आ, मतलब इनकी ट्रेडिंग स्टार्ट रहेगी, तो वो भी अनाउंसमेंट होते ही इसमें हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो हाँ, ज़्यादा आस यही है कि यहाँ से शेयर में हमें अब धीरे धीरे तेज़ी देखने को मिल सकती है। अगर ये ट्रेडिंग जल्दी ही स्टार्ट हो जाती है, रिवोक हो जाती है, तो हमें इसमें काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है। बाकी इसके बाद भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।